हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आईफोन एक्स के बारे में। इसका मैं एक तरीका का रिव्यू करूंगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 2022 में ये आईफोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर आईफोन से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती हैं। ये आईफोन काफ़ी पुराना है। कब लॉन्च हुआ था अगर मैं उसकी बात करूं तो ये आईफोन लॉन्च हुआ था गाइस 2017 के एंड में, दिसंबर तक जो है 2017 में सब कहीं जो है अवेलेबल हो गया था। लेकिन इसकी जो प्राइस थी वो बहुत ज़्यादा थी। ये फ़ोन एक लाख रुपए के आसपास जो है लॉन्च हुआ था और दो सौ छप्पन जी बी वाला जो वेरिएंट है, अगर आप फ्लिपकार्ट पे अभी देखते हो तो ये आपको जो है एक लाख सात हज़ार रुपये मिलता है। और ये पाँच साल पुराना आईफोन है, 2017 के एंड में आया था, अभी 2022 चल रहा है और नवंबर आएगा तो इसको पाँच साल कंप्लीट हो जाएंगे। ये आईफोन क्यों नहीं लेना चाहिए अगर मैं उसकी बात करूं तो सीधा सीधा रीज़न यही है कि इसमें जो है iOS 16 के बाद कोई अपडेट नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं इसके फिजिकल कंडीशन की, ये कैसा दिखता है, तो मैं आप लोग देख सकते हो ये फ़ोन बहुत अच्छा है। आप इसको एक हाथ से जो है आराम से यूज़ कर सकते हो। 5.8 इंच का यही वो लास्ट आईफोन था एप्पल की तरफ से, उसके बाद उन्होंने जो है इस डिज़ाइन को, इस साइज़ को हटा दिया। लेकिन इस आईफोन को आप एक हाथ से यूज़ कर सकते हो, बहुत ही प्रीमियम फील देता है ये आईफोन। इसके बाद के जो भी आईफोन है 6.1 इंच वाले, वो थोड़े से काफ़ी बड़े हैं। आईफोन 11 हो गया, XR हो गया, लेकिन उसको चलाने में कम मज़ा आता है। लेकिन ये फ़ोन जब आप यूज़ करोगे तो आपको बहुत अच्छा फील होगा। इसको फ़ोन को जो है अगर मैं बात करूँ कैमरा वगैरह कैसा है इस फ़ोन में, तो कैमरा वगैरह ठीक है। पीछे की तरफ आपको दो बारह बारह मेगा पिक्सल के कैमरे मिल जाते हैं, लेकिन उनकी जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक है। फिर भी आप जो है इसमें फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो जो है रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो स्टोरेज वगैरह की, तो आप लोग देख सकते हो मेरे पास जो है वो है दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट, और इसमें जो है बेस वेरिएंट जो आता था वो था सिक्सटी फोर जी बी वाला। तो अगर आप जो है पुराना फ़ोन ले रहे हो तो भी मैं कहूँगा सिक्सटी फोर जी बी वाला मत लीजिएगा, वो स्टोरेज जो है आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। स्टोरेज इसमें जो है आप फ़ोटोज़ वगैरह डालोगे तो आई क्लाउड जो है आई स्टोरेज बोलेगा बार बार आपका जो है वो फुल हो गया है, तो इसमें आपको जो है काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। बाकी इस फ़ोन में और क्या क्या फीचर्स अगर मैं उसकी बात करूँ तो इसमें आपको फेस आईडी भी मिल जाती है, बहुत ही अच्छी तरीके से काम करती है। जो आपका एंड्रॉयड फ़ोन आजकल आता है उससे तो काफ़ी फास्ट जो है फेस आईडी काम करती है, और यही वो आईफोन था जिसमें एप्पल ने पहली बार फेस आईडी दी थी। बाकी यहाँ पे आप वायरलेस चार्जिंग भी कर सकते हो अगर आपका आईफोन खुला नहीं है, क्योंकि आज के टाइम पे अगर आप ये आईफोन कहीं से भी लोगे तो पहले ये चेक कर लेना कि वो कहीं ओपन तो नहीं हुआ, उसका डिस्प्ले वगैरह तो चेंज नहीं हुआ है। और आपने जो कल वीडियो देखी थी इसी आईफोन के ऊपर थी, मैंने इसका डिस्प्ले जो है वो चेंज कराया है। कैसा क्या चल रहा है वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल तो ठीक चल रहा है, बाकी मैं अपनी जो है इसका रिव्यू करूंगा, क्योंकि कभी-कभी जो है ये थोड़ी प्रॉब्लम जो है कर देता है। तो इस वजह से मैंने अभी जो है शॉप का भी एड्रेस नहीं दिया है, ताकि आप जाओ मत और आपका जो है पैसा वेस्ट ना हो जाए।
तो फ़ोन तो ये बहुत अच्छा है, अगर आप इस फ़ोन को लेने की सोच रहे हो तो ले सकते हो। चौदह पंद्रह हज़ार रुपये में अगर आपको दो सौ छप्पन जी बी वाला स्टोरेज मिल रहा है तो अच्छा है। स्पीकर्स भी बहुत अच्छे हैं। बाकी इस नया फ़ोन तो ये मिलेगा ही नहीं क्योंकि ये बंद हो चुका है। 2018 में एप्पल ने लास्ट के एंड में जो है नवंबर दिसंबर में इसको जो है 2018 में डिसकंटिन्यू कर दिया था। तो अभी ये सेकेंड हैंड आराम से मिल जाएगा, चौदह पंद्रह हज़ार रुपये में आप ले सकते हो। लेकिन आपको जो इसमें iOS 16 के बाद कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें जो चिपसेट लगा हुआ है ए इलेवन वाला, वही चिपसेट आपको आईफोन 8 में भी मिलता है। तो थोड़ा जो है परफॉर्मेंस से रिलेटेड आपको थोड़ा सा हो सकता है जो है इशू हो जाए। बाकी सब कुछ आप जो है नॉर्मल जो ऐप्स होती हैं, सोशल मीडिया ऐप्स और अपना कॉलिंग वगैरह सब कुछ परफेक्टली जो है चल रहा है। अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन में रैम की तो तीन G B L P D D R four X RAM मिल जाता है, जो कि सफिशिएंट है इस आईफोन को चलाने के लिए। परफॉर्मेंस से रिलेटेड कोई खास इशू नहीं आएगा। बाकी जो मेन दिक्कत है मैंने आपको बता दिया कि आपको इसमें जो है और ज़्यादा अपडेट्स नहीं मिलेंगे। iOS 16 इसके लिए लास्ट अपडेट होगा। और फ्रंट कैमरा इसका ठीक ठाक है, बहुत बेटर नहीं है। सेवन मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिल जाएगा। बाकी एंड्रॉयड के मामले में काफ़ी बेटर है। बाकी यही सब चीज़ें हैं जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं। आईफोन 8 को ही एक तरीके से बड़ा कर सकते हो। बाकी इसमें फीचर्स जो है काफ़ी अच्छे अच्छे हैं और लुक वाइज तो ये बहुत प्रीमियम लगता है। आप इसको चाहो तो यूज़ कर सकते देख सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं बैटरी बैकअप की। बैटरी बैकअप कैसा है? बैटरी बैकअप पिछले आईफोन में जैसे सिक्स एस, सेवन, एट में बहुत ज़्यादा हो रहा था, लेकिन आईफोन एक्स में आपको बैटरी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि इसमें बाईस सौ छब्बीस एम एच की बैटरी मिल जाती है जो एक सफिशियंट है। बाईस सौ एम एच की बैटरी अगर आप एंड्रॉयड में यूज़ करोगे तो बहुत कम चलेगी, लेकिन इस आईफोन में जो है कैमरे वगैरह वीडियो वगैरह आप बनाओगे कोई भी दिक्कत जो है आपको नहीं आएगी। फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रियर कैमरे से आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। तो बैटरी अगर आप जो है टेस्ट लेना चाहो तो आप एक बार इसको अगर हंड्रेड परसेंट चार्ज कर लेते हो तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो थोड़ा सा ओवर हीटिंग का इशू आएगा। बाकी बैटरी बहुत अच्छी चलती है इस आईफोन की। चार्जिंग वगैरह इतनी फास्ट है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग
भी को ये सपोर्ट करता है। अगर आप इसको ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करना चाहो तो ईजिली अठारह वाट के चार्जर से डेढ़ घंटे में चार्ज हो जाएगा। तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप ले सकते हो। बैटरी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, परफॉर्मेंस बेस्ट है। अपडेट का थोड़ा इशू रहेगा जो मैंने आपको बताया, बाकी आप ले सकते हो अपने हिसाब से देख के। बाकी खुला ना हो, अगर खुला होगा तो जो है आपको पानी में नहीं ले जाना चाहिए, अगर पानी में ले जाओगे तो वो चीज़ आपका फ़ोन जो है वो ख़राब हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।